नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर नागेश तनवर, एक बार फिर से आप सभी का अपने यूटूब चैनल में दोस्तों स्वागत करता हूँ दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है, आपको पता है हमारी एक सीरी चल रही है, जिसमें हम आप सभी को बता रहे हैं कि किस राशी लगन वाले को 2020 के अंदर ऐसे कौन से उपाय कर रहे होंगे, जिसकी वज़े से वो अपना करजा 2020 के अंदर उतार सके तो दोस्तों, अभी तक हम मेश राशी, रशाब राशी, मिथुन राशी और करक राशी इन चार राशियों के बार में वीडियो आपके साथ शेयर कर चुके हैं आज हम लियो साइन या सिंग राशी के बारे में बताते हैं कि सिंग राशी वालों को लियो साइन वालों को कौन से ऐसे उपाय करने होंगे, जिसके करने से वो 2020 में सारे सारे अपने करजे उतार सकें, डेक्स फ्री हो सकें, लोन सारे चुका सकें तो दोस्तो जैसे कि हम अपनी सीरीज में बताते हैं आपको कि कभी भी किसी भी वेक्ति को कर्ज, मर्ज और फर्ज को कभी छोटा नहीं समझना चाहिए तो दोस्तो इसी को दिहां में रखते हैं हम ये चाहा रहे हैं कि हर वेक्ति 2020 में कर्ज मुख हो जाए कि कर्जा होना एक बहुत ही बुरी बात है मनला हर इंसान चाहता है कि टेंशन फ्री लाइट जिये या जीवन में तरक्की करें किसी तरह की जो भी परिशानी उसको आती है फनेशन से लेटेड कम से कम वो उसको ना है तो दोस्तो इसी को ध्रक्कम ने इस सीरी शुरू की है चार साइन राशी वालों को हम बता चुके हैं आज हम बात करते हैं लियो साइन लियो राशी वालों को कौन से ऐसे उपाय करने होंगे जिसको करने से 2020 में वो अपने मैक्सिम कर्जे उतार भाएं तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं सिंग लगन यानि के सिंग लगन वालों के लिए कौन सा ऐसा प्लानेट होगा कुंड़ी में जो कि इसके करजे को उतारने में उसकी हल्प करेगा और कौन सा उसका भागय का मालिक होगा तो दोस्तों हम अमेशा लोजिकल बात करते हैं यानि के अब हमें तीन प्लानेट पकड़नी होगे सबसे पहले सिंग लगन सिंग राशी वालों का जो लगन का स्वामी है वो है सूर्य भगवान दूसरा सिंग लगन के लिए जो छटे गर का मालिक है जो कि हमें करजा दिलाता है और वो ही ऐसा प्लानेट है वो ही ऐसा ग्रह है जो कि हमारा करजा उत्रवाएगा भी तो दोस्तों वो है शनी महराज और सिंग राशी वालों के लिए जो उनका लक का लाड है यानि के भाग्य का जो मालिक है वो है मंगल तो दोस्तो सिंग राशी वालों को हमें तीन प्लेनेट पर ध्यान देना है हमें तीन ग्रहों की रेमेडी करनी होगी उपाये करने होंगे ताकि हम 2020 में अपने करजे उतार सकें वो है ग्रह पहला सूर्य है दूसरा मंगल और तीसरा है शनी इसमें में प्लेरेंट होगा शनी जो आपके करजे उतरवाएगा लेकिन हम हमेशा कहते हैं कि लगन सबसे ज़्यादा बली होने चाहिए यानि कि लगन का स्वामी अगर बली होगा तो कहीं न थे हैं आप करजे उतारने में ततपर रहेंगे सक्षम होंगे और आपका तन और मन दोनों इस लाइक बन जाएं ताकि आप अपना दोजा भी इसके अंदर खरजा उतार सकें तो दोस्तों सबसे बहले बात करते हैं कौन से ऐसे सूर्य को उपाए हैं जिसको करने से आप करजमुक होंगे पहला उपाए दोस्तों आपने क्या करना है दोस्तों सूर्य को बली करना है आपने सूर्य बली होने से आपका तन और मन दोनों स्ट्रोंग हो जाएगा इसके लिए आपको कम से कम डेली एक महीना, दो महीना, तीन महीना जितना कर सकें आपने डेली सूर्य नमशकार करना है दोस्तों और डेली 18 टाइम्स करना है 18 बार अगर इसको आप करते हैं तो कहीं न कहीं आप देखेगा आपका तन और मन स्ट्रोंग होता चला जाएगा इसके साथ साथ दोस्तों सूर्य नमशकार करने के बाद आपने इंद्र भगवान को सफेथ फूल जरूर चड़ाने है दोस्तो किसी मंदिर में जाहिएगा या अपने घर में इंद्र को स्थापित कर लीजिए और सूरिय नमशकार करने के बाद, स्नान करने के बाद आपने इंद्र भगवान को सफेथ फूल चड़ाने है अगर आप ऐसा करते हैं तो दोस्तों आपका कहिना के देखिया सूर्य बली होना शुरू हो जाता है एक और उपाय बताता हूं दोस्तों आपको आपने क्या करना है दोस्तों सिंग राशी वालों को हमेशा हर हफते रविवार के दिन गुड का दान करना है किसी मंदिर में जाकर दोस्तों आप गुड का दान कीजिए दूसरा हर रविवार के दिन सिंग राशी वालों को गुड और गेहूं गाएं को खिलाने हैं दोस्तों अगर गेहूं खिला सके ठीक है नहीं तो गेहूं की रोटी बनाइए और उसको साथ गुड मिलाकर गाएं को खिलाइए जितना आप ये करते हैं उतना अपका सूरिय बलवान होना शुरू हो जाता है आपका अत्ता नुरमन दोस्तों स्टों होना शुरू हो जाएगा इसके बाद एक रेमेडी ओर देता हूं दोस्तों आपको सूरिय को स्टॉंग करने की आपने करना दोस्तों रोज सूरिय को जल चडाना है लेकिन चडाना कब है हम ये बड़ा विच्छित रह है हमारे लिए हम सोचते हैं सूरिय को कभी भी चल चडा दो लेकिन ऐसा नहीं ह कि जब newspaper में आपको या किसी भी Google से आपको पता लग जाएगा कि सूर्य किस वक्त उदय होता है, जिस वक्त सूर्य उदय हो, उसके 24 मिनट के अंदर अंदर आपने सूर्य को जल जरूर चड़ाने है, सूर्य को जल चड़ाने के प्रता ये होती है, कि आपने जैसी सूर्य जल चड़ाने के लिए जल के अंदर आपने थोड़ा गंगा जल, मोली, रोली, और थोड़ा सा गुड़, ये आपने मिलाकर सूर्य बगवान को, सूर्य उदय के वक्त आपने जल चड़ाने है, अगर ऐसा कीजे दोस्तों, आपको खुची महिनों में आपको पता लगे है क की आपकी क्या रमेडिय हुएया, और और टन और मन कितना स्टोंग हो गया और कहीं आपके रज्य उतने शूंग हो जाएंगे तो अब बात करते हैं दोस्तों एक और अगर आपको स्टोंग करना है तो विश्नु सहस्तनाम का पार्ट स्टार्ट कर दीजे दोस्तों अगर आप डेली या रविवार के रविवार अगर विश्नु बगवान की पूजा कर लेते हैं या विश्नु की उपासना अरादना कैसे भी कर लें दोस्तों कहीं नहीं आपका कुणली का सूर्य है वो बली होना शुरू हो जाएगा अब दोस्तों बात करते हैं जो में प्लैनेट है यानि के शनी भगवान को हम कैसे स्ट्रोंग करें क्योंकि शनी महराज ही हैं सिंग राशी वालों के लिए जो की करजा उतारने में सबसे अदब उनकी हल्प करने वाले हैं तो शनी के कुछ उपाए मैं बता रहा हूँ आपको वो आप कीजिए आपको डेफिनिटली लाब होगा शनी का सबसे पहला उपाय दो आप जितना करेंगे तो आप देखेंगे कि कही ना कहीं कुछ ऐसे कारण बन जाएंगे कुछ ऐसे रिसोर्स आपके खुल जाएंगे जिसकी विससा आप अपना करजा उतार पाएंगे नेक्स राएंडी मेटी बता रहा हो दोस्तों शनी को बिल्वान करने के लिए आप ने क्या गतारने है दोस्तो शनीष ओक सरसों का तेल चड़ाना है दोस्तों आप चड़ाहिए आपको लगेगा कहीं अगरी को ऐसा रिसोर्स आपको खुल रहा है जिसकी वेशें आप अपने करजे उतार पारे हैं एक अगली रमडिय आपको दे रहा हूँ आपने करना दोस शनीवार के दिन जितने भी मजदूर होते हैं चाहे आपके घर के मेड है घर की मेड है या भार जो चोकिदार है या जो सड़क पर जाडू लगाने वाला है जितने भी मजदूर है आप अगर फैक्टिंग है आपकी तो आपके जो मजदूर आपके फैक्टिंग में काम करते होंगे उनको दोस्तों शनीवार के दिन जरूर आपने अपने मन से बोजन कराना है अच्छा बोजन कराना है यह नहीं कि मजदूर को कराना तो जैसा मली खलादो, जैसा आप खाते हैं, वैसे उनको भूजन कराना है, साथ इचाथ, उसके बाद, आपने दोस्तो हर मजदूर को थोड़े से बदाम जरूर गिप्ट करना है, दोस्तो अगर आप ऐसा करते हैं, तो शनी महराज की किरपा प अपने करजे उतार सकें, इसके लिए आपने क्या करना है, कपूर को नारिल के तेर में मिलाकर अपने सर पर लगाना शुरू कीज़ें दोस्तो, जितना आप इसको लगाएंगे, उतना आपका शनी बलवान होना शुरू हो जाएगा, सैटन की, शनी की, आपको ब्लेसिंग म प्रोम से सनीचरायनम है, दोस्तो, इसकी चैंटिंग अगर हर शनीवार को 108 बार अगर आप कर लेते हैं, दोस्तो, तो आप देखेगा, मुझे ऐसा लगता है, अगर ऐसी रवेड़ी सिंग राशी वाले कर लें, तो दोस्तो, आपको करजा लेने की ज़रती ने पड़ेगी शनी माराज की ब्लेसिंग इतनी ज़्याद आपके उपर हो जाएगी, कि आपको करजा लेने की ज़रती ने पड़ेगी, आपके रिसोर्स वैसे ही खुलने शुरू हो जाएगे, इसके आप बात करते हैं, दोस्तो, एक क्रमेडी और बहुत अच्छी पता रहा हूँ, यह आ आपको मिलती है, तो आप अपना करजा दीखेगा कितनी 2,20 के अंदर आप उतार पाएगे, बहुत अच्छी रेमेडी आप कीजिए इसको, एक लास्ट रेमेडी और बता रहा हूँ आपको, अब आपने क्या करना है दोस्तो, क्रिस्टल लेना है आपने, क्रिस्टल कौन सा अमेथिस, अमेथिस क्रिस्टल किसी भी दुकान से आपको मिल जाएगा, और नहीं मिले तो आप मुझे फोन कर सकते हैं, अमेथिस क्रिस्टल का पेंडेन या ब्रेसलेट आपने दोस्तो धारन करना है, दूसरा, एक कारलेनियन क्रिस्टल आता है, वो भी आप अपने पास दोस्तो, यानि कि Amethyst आपने धारन करना है, और कारलेनियन ब्रेसलेट या कारलेनियन पैंडेन, या कारलेनियन का इक स्टोन, यह आप अपने पास अखके हैं हमेशा, तभी घर से निकलें, तो दोस्तों आप ये रेमेडी कीजिए और आपको पता लगेगा कि इस रेमेडी सेदा हल्प करने वाले हमने उसकी भी remedy दे दी लेकिन अब एक या दो remedy हम करते हैं ताकि आपका भागय भी आपका सपोर्ट करें या इनके सिंग राशी वालों के लिए जो भागय का मालिक है वो है मंगल तो दोस्तों मंगल की एक remedy मैं बता रहा हूँ यह आप कीजिए तो definitely आ लगाईए और उनके चर्णों में जो सिंदूर लगा है उसको अपने माथे पर लगाकर हर मंगलवार के दिन निकल लिए तो दोस्तों कहना कि आपके भागय चमकना शुरू हो जाएगा और आप देखेगा जो आप बांगते हैं वो आपको मिलना शुरू हो जाएगा दोस् इमर्ती लगा सकते हो जलेवी लगा सकते हो इनका भोग लगाईए और लगाने के बाद वो परशाद आपने p investigator को खिलाने और वो सारा परशाद आपने चिर्फ और सिर्फ बच्छों को बाटना है आप ऐसा कीजेए दोस्तों आप देखेगा केना कि जो मंगल है वो आपके में शबसेक रगन वालोग लिए हमने अलग से टेक्निकल हीडी इजाद किये हैं यह सब्सक्तिक बीडेकरे को अपने टालो तो ट जीर करता हूं और दोस्तो उमीद करता हो कि ये वीडियो भी आपको पुछले वीडियो की तरह पसंद आएगा और अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे जो वीडियो थे हैं उनको अपने social network को शेयर करें ताकि इसका लाप सबी लोगों को मिल सकें तो दोस्तों फिर मिलते हैं एक ने topic के साथ और दोस्तों आप लोग अगर मुझसे consultation लेना चाहते हैं तो मेरे जो नीचे number flash कर रहा है उस पर आप मेरे को contact कर सकते हैं और मेरे से consultation के लिए time ले सकते हैं और हमारे यहां regular interval पर short term and long term courses, चाहे वो astrology का है, numerology का है और वास्तु का है, वो courses चलते रहते हैं, अगर आप हम से जोतिश वास्तु और numerology की classes लेना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो भी आप मुझसे contact कर सकते हैं, तो दोस्तों, वीडियो पो ही कतम करते हैं, और मिलते हैं फ नवाद, नमस्कार मुझसक्तु